हेलो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही टेस्टी सी चटपटी से hari mirch ka achar बनाने वाले हैं। काफ़ी टेस्टी बनती है और इंस्टेंट बनने वाला ये अचार है। आप इसे बना के तुरंत से खा सकते हैं। जिसके लिए मैंने ले लिए 100 ग्राम hari mirch। मिर्च को इस तरह से हम कपड़े से पोंछ लेंगे पहले, ताकि इसमें जो भी मॉइस्चर और गंदगी है वो निकल जाए। तो इस तरह से हमने सभी मिर्च को अच्छी से पोंछ लिया, साफ़ कर लिया है। अब इसके डंठल को इस तरह से हम निकाल देंगे। देखिए सभी मैंने डंठल को निकाल दिया है। अब हमारे अचार को आप देखिए, hari mirch जो है ना, अब hari mirch को इस तरह से हम कट करेंगे। मैंने कैंची ले ली है और इसी से मैं इसे कट करूँगी। तो बहुत ही इजी तरीका है इस तरह से मिर्च को कट करने का। तुरंत से सारी मिर्च कट हो जाती है और हाथों में जलन भी नहीं होती है। तो आसान तरीका है hari mirch को कट करने का ये, देखिए। तो इस तरह से मैंने बीचों बीच hari mirch को कट कर लिया, आप देख सकते हैं। अब हम मसाले रेडी करेंगे। तो इसके लिए मैंने ले लिया एक पैन जिसमें मैं डाल दूंगी 4 चम्मच सौंफ। अचारी सौंफ होती है ना, वो सौंफ मैंने डाली है। 1 चम्मच डाल देंगे मस्टर्ड सीड्स राई, 1 चम्मच डाल देंगे पीली सरसों, 1 चम्मच डाल देंगे मेथी के दाने, 1 चम्मच डाल देंगे गोटा जीरा। इन सभी मसालों को अच्छी से इस तरह से हम रोस्ट कर लेंगे। मसाले चटकने लग जाएंगे और हल्का से इसका कलर चेंज हो जाएगा और एक अच्छी सी स्मेल पूरे घर में आने लग जाएगी। तो समझ जाइएगा मसाले अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो गैस के फ्लेम को मैंने लो में रख दिया है। लो में रखते हुए हम मसाले को रोस्ट करेंगे, भूंजेंगे। और ये देखिए इस तरह से चटकने लग जाते हैं। तो इस तरह से जब चटकने लग जाए तो समझ जाइएगा मसाले भुन चुके हैं। तो इस टाइम पे हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। मसाले हमारे बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, रोस्ट हो चुके हैं और इसे फिर एक प्लेट में हम ट्रांसफ़र करेंगे। ये देखिए मैंने एक प्लेट में डाल दिया। इसे हम ठंडा करेंगे, उसके बाद इसे हमें पीसना है। तो इसी प्लेट में मैं रख के छोड़ दूंगी ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इस तरह से हम एक ब्लेंडर जार ले लेंगे और इसमें हम सभी मसाले को डाल देंगे और इसे अब हम पीस लेंगे। अब यहाँ पे देखिए जो हमने hari mirch कट करके रखी थी इसमें हम डाल देंगे नमक। तो यहाँ पे मैं डाल दूंगी 2 चम्मच नमक डालूंगी भर के, ये देखिए। हल्दी डाल देंगे यहाँ पे 1 चम्मच। 1 चम्मच डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, सिर्फ कलर के लिए डाल रहे हैं, इसमें झाल नहीं होता, तीखा नहीं होता इसमें, इसीलिए। हाफ चम्मच डाल देंगे कलौंजी काला जीरा। अब हमने जो मसाला पीस के रखा था ना सौंफ वाला, वो हम इसमें डाल देंगे।
अच्छे से मसाले को हम मिक्स कर देंगे। आप देखिएगा इस तरह से कट करके मिर्ची का अचार बनाने से क्या होता है ना, सारे मसाले सभी मिर्ची में बहुत अच्छे से कोट हो जाते हैं, ये देखिए अंदर तक। अब हम गैस के पास आ गए हैं। मैंने यहाँ पे तेल ले लिया है, लगभग यह पचास ग्राम तेल है। इस तेल को पहले हम बहुत ज़्यादा गर्म करेंगे, हार्ड गर्म करना है, धुआँ निकलने लग जाए जब तक हमें गर्म करना है। ये देखिए अब इसमें हम डाल देंगे हींग। तो यहाँ पे मैंने वन बाई फोर टी स्पून हींग डाला है। तेल को हम ठंडा करने के लिए एक साइड में रख देंगे। जब तेल ठंडा होगा ना उसके बाद हम इसे मिर्च में मिलाएंगे। तो जब तक ठंडा हो रहा है तब तक हम इसमें डालेंगे नींबू। यहाँ पे मैंने दो नींबू लिया हुआ है, दोनों नींबू को कट करके हम इसमें डाल देंगे। आपको ज़्यादा खट्टा चाहिए तो आप यहाँ पे और भी नींबू मिक्स कर सकते हैं। आप नींबू की जगह पे यहाँ पे विनेगर भी डाल सकते हैं। ये देखिए सफ़ेद वाला जो विनेगर है ना, अगर आप नींबू नहीं डालें तो विनेगर डाल सकते हैं। इसे काफ़ी टाइम तक मिर्च चलती है, ख़राब नहीं होता मिर्च का अचार। अब नींबू को रस को भी अचार में अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब हमने जो तेल को गर्म करके रखा था ना, ये ठंडा हो चुका है, तो इसमें अब मैं मिक्स कर दूंगी अचार में से। यह जो अचार है ना बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ, काफ़ी समय तक यह चलता है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। इसे कई दिन तक खा सकते हैं, बिल्कुल भी कोई स्मेल भी नहीं होता। और आप कलर देख सकते हैं कितना प्यारा इसका कलर आया है। बहुत ही टेस्टी सा अचार है, चटपटा सा होता है। आपको कोई सी सब्जी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना टेस्टी होता है। एक की जगह चार रोटियाँ खा लेंगी, ये इतना टेस्टी बनता है। तो इस तरह से आप स्टोर करके इसे किसी भी सूखे कंटेनर में रखिए। कंटेनर को पहले अच्छे से पोंछ लीजिए, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। उसके बाद इस अचार को इसमें आप डालें और हो सके तो इसे बीच बीच में धूप लगाते रहें। तो रेसिपी अच्छी लगी हो अचार वाली तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं रोज़ एक ऐसे नई रेसिपी लाती हूँ जो काफ़ी यूनिक इंटरेस्टिंग होती है और खाने में काफ़ी टेस्टी होती है, घरेलू भी होती है। तो thanks for watching my video.